तो दोस्तों एक और नई वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आप लोग POCO M2 device के यूजर हैं, जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों के पास POCO M2 device है तो उसमें नए अपडेट का इंतजार कर रहे हैं, इसलिए इंतजार कर रहे हैं क्योंकि आपका डिवाइस हैंग कर रहा है, लैग कर रहा है और वहाँ पर काफ़ी ढेर सारे बग्स देखने को मिल जा रहे हैं जो परफॉर्मेंस से काफ़ी अच्छा देखने को नहीं मिलता है। तो नए अपडेट का इंतज़ार कर रहे हैं। यूट्यूब पर काफ़ी ढेर सारी वीडियोज़ भी देखते होंगे कि POCO M2 device में जो नया अपडेट आने वाला है वो कब तक देखने को मिलेगा। सो गाइस आप लोग ये जो वीडियो है इसे देखने के बाद में कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा कि POCO M2 device में जो नया अपडेट आने वाला है वो आप लोगों को सभी इंडियन यूजर्स के लिए कब तक देखने को मिलेगा। तो आप लोग ये जो वीडियो है पूरा एंड तक जरूर से देखते रहेगा। इसके साथ अगर आप लोगों ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप लोगों को मिल सके जैसे हम वीडियो अपलोड करते हैं। So guys POCO M2 device में जो नया अपडेट आने वाला है जिसका वर्जन हो सकता है MIUI version 12.0.4.0, जो कि आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर बात करते हैं जो अपडेट है सभी इंडियन यूजर्स के लिए कब तक रिलीज़ किया जाएगा। सो गाइस मैं आपको बता दूं कि POCO M2 device में अभी आपके डिवाइस में जो वर्जन रन कर रहा है वो 12.0.3.0 है और वो साढ़े तीन महीने पहले रिलीज़ किया गया था। जी हाँ दोस्तों, तीन महीने पहले POCO M2 device में वो जो अपडेट है रिलीज़ किया गया था। सो गाइस तीन महीने बाद इस महीने के एंड में आप लोगों को इस महीने में आप लोगों को आपके POCO M2 device में जो नया अपडेट है वो देखने को मिल सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं आई हुई है और मैं आपको बता दूं कि कोई भी नया अपडेट रिलीज़ होना होता है तो Xiaomi वाले ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं, ये भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ। तो अगर आप लोग POCO M2 device के यूजर हैं तो आप लोग हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। जैसे ही POCO M2 device में जो नया अपडेट आने वाला है वो रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो जाएगा तो सबसे पहले आप लोगों को उसका इन्फॉर्मेशन और OTA file और रिकवरी रोम फाइल का लिंक देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप लोग अपने डिवाइस में जो अपडेट है कर पाएंगे। सो गाइस फाइनली यही था आज की इस वीडियो में। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आए हो तो यार इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है।